हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे चैनल में आपका। तो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में short umbrella Baju सीखेंगे डबल लेयर वाली। तो गाइस, वीडियो को पूरा देखें। तो सबसे पहले देखिए, हमने एक ग्रीन कलर का फैब्रिक लिया है ब्लाउज़ के मैचिंग के अकॉर्डिंग। इसे हमने देखिए फोर फोल्ड में फोल्ड करके रखा है। तो सबसे पहले देखिए लंबाई और चौड़ाई को मेज़र कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने चौड़ाई में लिया है कितना, पंद्रह इंची, और देखिए फ्रेंड्स लंबाई में भी हमें कितना पंद्रह इंची लेना है, यानी लंबाई चौड़ाई पंद्रह इंची लेना है। अब इसके बाद दूसरा वाला फैब्रिक लेना है, उसकी और लंबाई इस तरीके से लेना है। देखिए उससे हम एक इंच छोटा ले सकते हैं या फिर दो इंच। तो यहाँ पर हम दो इंच छोटा ले रहे हैं, यानी कितना बारह इंच ले रहे हैं, और लंबाई में भी बारह इंच और चौड़ाई में भी बारह इंच लेना है। अब इसके बाद इसको भी फोर फोल्ड में फोल्ड कर लेना है। देखिए इस तरीके से। इस तरीके से फोल्ड करने के बाद देखिए जो सेंटर वाला हिस्सा है वहाँ पर एक पिन अप कर लेंगे इस तरीके से। पिन अप करने के बाद देखिए यहाँ से हमें मार्किंग करनी है, तो पहले मेज़र कर लेंगे। देखिए यहाँ पर हम कितना जितनी भी है हमने उसके अकॉर्डिंग मार्किंग कर ली है। तो लगभग यहाँ पर हमें छः इंच पर मार्किंग करना है, और छः इंच पर मार्किंग करने के बाद देखिए सेंटर से भी छः इंच पर इस तरीके से मार्किंग कर लेना है और ये गोलाई आकार का शेप देना है। इस तरीके से गोलाई आकार का शेप देंगे। तो बस इस तरीके से देखिए हमें एक सर्कल टाइप का बना लेना है। अब इसके बाद कट कर देना है। तो गोलाई आकार में कट कर देंगे फैब्रिक को। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से हमारी कटिंग हो चुकी है। अब इसके बाद पिन अप को हटा देंगे। पिन अप को हटाने के बाद देखिए इस तरीके से हमारा एक सर्कल बनकर रेडी हो गया है। अब दूसरा भी सेम इसी तरीके से एक सर्कल रेडी करना है। यहाँ पर हमें कितना लेना है, साढ़े सात इंच पर मार्क करना है सेंटर वाले हिस्से से। और इस तरीके से देखिए दूसरी साइड भी साढ़े सात इंच पर मार्क करना है। और इस तरीके से यहाँ पर भी हमें एक सर्कल बनाना है। तो ये हमारा बड़ा वाला सर्कल होगा और वो हमारा दूसरा वाला सर्कल होगा। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से हम यहाँ पर भी राउंड में इस तरीके से मार्किंग करेंगे। और मार्किंग करने के बाद देखिए यहाँ से कटिंग कर देंगे बाहर वाले हिस्से को। तो इस तरीके से सारे हिस्से को अच्छी तरीके से कट कर लेना है। देखिए इस तरीके से हमने कटिंग कर ली है, पिन अप को हटा देंगे। अब यहाँ पर देखिए दोनों सर्कल बनकर रेडी हो गए। अब दोनों सर्कल को हमें इस तरीके से रखना है। देखिए एकदम सेंटर में रखना है, तो इस तरीके से बराबर मेज़र करके सेंटर में रख लें और यहाँ पर पिन अप कर लें सेंटर में एक दोनों फैब्रिक को मिलाकर। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर हमें सीधे ही एक मार्किंग करनी है और एकदम सेंटर में हमें एक मार्किंग करनी है, यानी साढ़े सात इंच पर। तो इसका सेंटर साढ़े सात होगा, तो साढ़े सात पर मार्किंग कर लेंगे। अब इसके बाद देखिए यहाँ पर हमें क्या करना है, सबसे पहले इस तरीके से वन साइड से अरेंज करेंगे और यहाँ पर देखिए आर्म होल्स के अकॉर्डिंग यहाँ पर आर्म होल्स के लिए कट करना है। तो पहले आर्म होल्स को मेज़र करेंगे तो यहाँ पर कितना नौ इंची है हमारा आर्म होल्स, तो इसी के अकॉर्डिंग हम कटिंग करेंगे। देखिए अब नौ इंच है तो उसका हाफ इंच ले लेंगे, यानी कि हाफ इंच हमारा कितना होगा साढ़े चार इंच। तो साढ़े चार इंच लेना है। अब इसके बाद देखिए साढ़े चार इंच पर मार्किंग कर लेना है। साढ़े चार इंच पर मार्किंग करने के बाद देखिए यहाँ से साढ़े चार का हाफ इंच करना है, यानी कि टू पॉइंट टू आ जाएगा। तो इसके बाद टू पॉइंट टू पे मार्किंग कर लेना है सेंटर वाले हिस्से से। अब इसके बाद देखिए बीच वाले हिस्से से भी हमें टू पॉइंट टू पर मार्किंग करना है। अब इसके बाद देखिए दोनों साइड सेंटर से रख के इस तरीके से मार्किंग करनी है टू पॉइंट टू पर। टू पॉइंट टू इंच पर इस तरीके से मार्किंग करते हुए और एक सर्कल बना लेना है। तो देखिए इस तरीके से हमने एक सर्कल और बना लिया है छोटा सा। अब इसके अकॉर्डिंग हमें आर्म होल्स को कट करना है। तो सबसे पहले देखिए क्या करेंगे, जहाँ से हमने मार्किंग की थी वहाँ वहाँ से इस तरीके से फैब्रिक को कट कर लेना है। तो इस तरीके से देखिए कटिंग कर लेंगे। कटिंग हमारी हो चुकी है फ्रेंड्स। अब इसके बाद देखिए इस वाली साइड से हमें यहाँ से कट करना है, दोनों फैब्रिक को अलग अलग करना है। ये हमारे आर्म होल्स का नीचे वाला हिस्सा है। पिनअप को हटा देंगे। पिनअप को हटाने के बाद देखिए अब हम सर्कल को ओपन करेंगे। तो सबसे पहले देखिए इस तरीके से रखेंगे फैब्रिक को। इस तरीके से रखने के बाद देखिए इस तरीके से सारे हिस्से में मिज बराबर करके रख लेना है। दोनों फैब्रिकों को बराबर करके रखने के बाद देखिए चारों साइड हमने पिनअप कर लिया है। फैब्रिक को इधर उधर नहीं होना चाहिए, तो दोनों को बराबर करके इस तरीके से कनेक्ट कर लेंगे। और देखिए यहाँ पर इस तरीके से आधा इंच का मार्जिन छोड़ते हुए सारे हिस्से में अच्छी तरीके से ज्वाइंट कर लेंगे फैब्रिक को। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से हमने सारे हिस्से में अच्छी तरीके से सिलाई को फिनिश कर लिया है। सिलाई को फिनिश करने के बाद देखिए यहाँ पर हमें पीको करना है बाहर वाले हिस्से साइड। तो यहाँ पर हम अब पीको करेंगे देखिए दोनों फैब्रिक पर, और जो पिनअप है उसको हटा देंगे। देखिए हमारा अब जो बाहर वाला हिस्सा है वहाँ पर पीको करेंगे। पीको करने के लिए देखिए सबसे पहले हम बुट को चेंज करेंगे। तो यहाँ पर देखिए नॉर्मल बुट था, अब यहाँ पर हम पीको वाला बुट का यूज़ करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स ये हमारा पीको वाला बुट है और इसको अटैच कर लेंगे। अटैच करने के बाद देखिए यहाँ पर हमें क्या करना है, जो बटन होता है उसे सी पर करना होता है। अब इसके बाद देखिए फैब्रिक को उल्टी साइड से रखना है और इस तरीके से पहले कपड़े को थोड़ा सा घुमा लेना है और थोड़ा सा घुमाने के बाद इसके ऊपर से एक सिलाई को फिश करना है। अब इसके बाद देखिए जो पीको वाला बुट है उसमें हमें फैब्रिक को फंसा लेना है और उसी के अकॉर्डिंग पी, पीको को करते जाना है। फ्रेंड्स आप यहाँ मार्केटिंग में भी करवा सकते हैं या फिर ये हमारी मशीन है, इसमें बुट आता है, आप इसी पर घर पर भी कर सकते हैं। इसकी फुल डिस्क्रिप्शन हमने अपने चैनल पर दी दी है, आप वहाँ पर जाकर देख सकते हैं। अगर आपको इस तरीके की मशीन लेना है तो आप उसके बारे में जान सकते हैं। तो बस इस तरीके से हम सारे हिस्से में देखिए पीको कर लेना है, हमें दोनों पार्ट्स पर करना है। जो छोटा वाला पार्ट्स है उस पर भी करना है और बड़ा वाला पार्ट्स दोनों पर करना है। तो देखिए इस तरीके से हमने सारे हिस्से में पीको को अच्छी तरीके से कर लिया है कंप्लीट। तो देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से हमने सारे हिस्से में हमारी पीको हो चुकी है। अब इसके बाद देखिए दूसरा वाला पार्ट्स में भी कर लेना है पीको। तो इस पर भी सेम इसी तरीके से हम पीको कर कर रेडी कर लेंगे। यहाँ पर देखिए दोनों पर हमने कर कर रेडी कर लिया है पीको को। अब इसके बाद इसको अटैच करना है। अटैच करने के लिए देखिए पार्ट्स को इस तरीके से रखना है और इस तरीके से रखने के बाद देखिए यहाँ पर देखिए वन साइड से अटैच करते जाना है। वन साइड से अटैच करते जाएंगे और आधा इंच का मार्जिन छोड़ते जाएंगे। तो इस तरीके से सारे हिस्से में हमें फ्रिल को अटैच कर लेना है। तो गाइस इस तरीके से आप double layer वाले short umbrella Baju बना सकते हैं। और फ्रेंड्स दूसरी वाली स्लिप्स भी सेम इसी तरीके से कट कर लें। आप चाहें तो दोनों फैब्रिक को साथ में भी कटिंग कर सकते हैं, अलग अलग कट करने की ज़रूरत नहीं होती है। यहाँ पर हमने वन स्लिप्स को ही आपको अटैच करके दिखाया है। तो देखिए इस तरीके से बाहर कर लेंगे फ्रिल को और इस तरीके से पलट कर अपने ब्लाउज़ की फिटिंग के अकॉर्डिंग इसमें फिटिंग को डाल लेंगे। तो देखिए इस तरीके से फिटिंग को डालेंगे बराबर करके दोनों फैब्रिक को। तो यहाँ पर हम नीचे वाली साइड से फिटिंग को डाल रहे हैं, आप चाहें तो ऊपर से भी डाल सकते हैं।
और यहाँ पर देखिए फ्रिल को एकदम सीधा रखना है स्ट्रेक ऊपर की साइड और उसके बाद फिटिंग को डालना है। तो देखिए इस तरीके से जो हमारी short umbrella Baju है वो बनकर रेडी हुई है। अब ओपन करेंगे देखिए इस तरीके से। तो देखिए हमारी जो कंफर्टेबल short umbrella Baju है वो बनकर एकदम रेडी हो गई है। तो गाइस कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये short umbrella Baju कैसी लगी। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हमने इसको पहन कर भी दिखाया है किस तरीके से हमारी स्लीव्स बनकर रेडी हुई है। Thank you.